सभी को नमस्कार। आज हिमाचल प्रदेश के इस social media से जुड़े सभी लोगों के कार्यक्रम में विशेष रूप से उपस्थित आज के हमारे कार्यक्रम की मुख्य अतिथि और सिनेमा जगत की प्रसिद्ध कलाकार कंगना रानौत जी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के इस प्रांत के प्रांत कार्यवाह श्रीमान किस्मत कुमार जी और यहाँ उपस्थित कई सारे गणमान्य लोग हैं और पूरे मुझे बताया गया कि पूरे प्रदेश से आप सब लोग आए हैं और कुछ लोग उससे थोड़ा सा बाहर से भी आए हैं, तो आप सबके उत्साह का बहुत बहुत अभिनंदन, स्वागत और आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। वैसे आजकल क्या है कि आजकल आप लोग सब social media से आते हैं और social media तो थोड़ा सा फास्ट है और इस कारण से मतलब जो टीवी पहले प्रिंट मीडिया था तो वो आराम से 24 घंटे में एक बार आता था, फिर टीवी मीडिया आया वो ब्रेकिंग न्यूज़ में आ गया, फिर अब social media आया तो वो और ज़्यादा फास्ट है। तो फास्ट के साथ साथ जैसे आजकल समाज में भी फास्ट फूड बहुत चलता है तो सब लोग जल्दी में ही रहते हैं, लेकिन आज थोड़ा सा फुर्सत से हम इस जल्दी वाले प्लेटफॉर्म की थोड़ी आराम से चर्चा कर लेंगे और इसीलिए मुझे लगता है आज ये एक पूरे दिन भर का आराम से ऐसा एक कार्यक्रम आज आयोजित किया है। मैं इसके लिए जो भी लोग सब इससे जुड़े हैं उन सबको बहुत बधाई देता हूँ। वैसे एक बात अब निकली है बात तो मैं कहना चाह रहा था, मैं कई दिनों से लोग सोचते कि जो बात फास्ट करनी है तो जल्दी खाना है तो जल्दी वाला ही खाना खाना चाहिए, मतलब फास्ट फूड खाने से ही जल्दी खा सकते हैं, ऐसा सोचते हैं। मैं बहुत दिन पहले पुराना, जब अभी तो चेन्नई में नया एयरपोर्ट बन गया, पहले पुराना जो एयरपोर्ट का मॉडल था उसके सामने एक एक छोटा सा रेस्टोरेंट जैसा, टी स्टॉल जैसा एक दुकान था, मतलब तो उस दुकान पे एक बोर्ड लगाया हुआ था। वो दुकान था डोसे का दुकान था, डोसा चेन्नई है डोसा मिलेगा। उस दुकान पे एक बोर्ड था, लोग जल्दी में रहते एयरपोर्ट पे कि we serve slow food very fast, क्योंकि लोगों को लगता है फास्ट फूड ही जल्दी जल्दी में देना है तो फास्ट फूड ही देना पड़ेगा। उन्होंने बोर्ड लगाया था कि we serve slow food यानी डोसा वेरी फास्ट, ये उनका बोर्ड था। तो मेरा आप लोगों से यही कहना था कि जो social media में हम लोग लिखते हैं तो जल्दी में रहते हैं तो जल्दबाजी में भी कभी कभी लिख देते हैं और जल्दबाजी में फिर जो स्टफ है, जो मूल बात है या जो बात या संदेश है, वो कहीं ना कहीं मिस हो जाता है, निकल जाता है। और हमें लगता है कि जल्दबाजी में तो ऐसे ही होता है, मतलब ऐसे ही चलता है। तो मैं आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि we can also slow food क्या है? स्लो यानी हम जब देश की बात करेंगे, समाज की बात करेंगे, हम हिंदुत्व की बात करेंगे, हम अपने संस्कृति की बात करेंगे, तो आजकल की भाषा में शायद लोग उसको स्लो फूड समझते हैं। तो मेरा पॉइंट ये है कि we can serve our slow food very fast. Social media के बहुत जल्द वाले माहौल में भी हम ये कर सकते हैं। और इसीलिए social media में हम लोग ये बात ज़रूर ध्यान रखें कि ये एक बहुत बड़ा माध्यम है। आजकल कई लोग सोचते हैं कि social media में हम ये कर लेंगे, कई लोग हैं आजकल जो लोग सोचते हैं कि मैनिपुलेट कर लेंगे social media में या हम अपना प्रभाव कर लेंगे, और उसके लिए बहुत अलग अलग रास्ते भी अपनाते हैं और अपने पूरे भारत के जनमानस को गलत तरीके से प्रभावित करने का प्रयास भी करते हैं। लेकिन वो अभी तक सफल नहीं हो पा रहे। उसका कारण आप जैसे लोग हैं कि जो शायद अपनी अपनी जगह खड़े हैं, उनके पास साधन संसाधन बहुत कम है, शायद उनके पास उतनी सारी जानकारियों का सोर्स भी नहीं है, लेकिन एक ईमानदारी है, एक भारत के प्रति भक्ति है, समाज के प्रति आत्मीयता है, अपने संस्कृति की धरोहर से जुड़ाव है, और उस कारण से, उस ईमानदारी से आप जैसे लोग अच्छी अच्छी बातें समाज के सामने लाते रहते हैं और वो अपना अपना काम कर रहा है। क्योंकि जो शक्तियां ये काम करना चाहती है, विपरीत शक्तियां, उनके पास बहुत रिसोर्स है। बहुत सारे ऐसे देश भी हैं जिनकी शक्तियां भी उसमें लगती हैं, बहुत सारा धनबल भी लगता है, बहुत सारे षड्यंत्र भी लगते हैं, परंतु फिर भी भारत में उनका वो साम का क्या बोलते हैं, हिंदी में कहावत है कि दाल नहीं गल रही, वो बात फिर भी यहाँ काम नहीं कर पा रही। इसका कारण भारत के आप जैसे आम लोग हैं कि जिन्होंने social media में अच्छी बातें बताने का और गलत बातों को एक्सपोज करने का एक अभियान छेड़ रखा है। मुझे लगता है कि आज का ये कार्यक्रम आप सब लोगों का अभिनंदन करने का कार्यक्रम है। आपको किसी ने बताया नहीं था कि ऐसा करो, आपको किसी ने कोई ऑफर नहीं दिया था कि आप ये करोगे तो आपको ये मिलेगा।
लेकिन ये एक आम भारत के आम लोगों के अंदर जो एक देशभक्ति की और अच्छाई के प्रति जो एक ललक है, एक झुकाव है, और उसको किसी भी परिस्थिति में जहां मैं खड़ा हूं, जहां मैं खड़ी हूं, जैसे हूं, उस परिस्थिति में कुछ करने की जो इच्छा है, उसके कारण आप सब लोग इसमें लगे हुए हैं। और इसके लिए मैं आपका बहुत अभिनंदन करता हूं, क्योंकि ये भारत के आम लोगों की शक्ति है जिसने भारत को बनाया है और बनाकर रखा हुआ है। और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो संस्थापक थे डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार, वो नागपुर के थे और अपने पढ़ाई के काल में तो कलकत्ता में उन्होंने मेडिकल में पढ़ाई की, उस समय के एलोपैथिक डॉक्टर बन गए थे वो। और आने के बाद उन्होंने नागपुर में बहुत सारे सामाजिक संस्थाओं के साथ काम किया उस समय, और कांग्रेस के भी वो सक्रिय कार्यकर्ता, आज की नहीं, उस समय की कांग्रेस, राष्ट्रीय आंदोलन की कांग्रेस, और उस समय के बहुत सक्रिय कार्यकर्ता थे और उन्होंने बहुत सारे अलग अलग प्रकार के सामाजिक काम किए। सामाजिक काम करते करते उन्होंने एक समय बहुत आंदोलनों में गए, जेल में गए, एक सक्रिय कार्यकर्ता थे। परंतु वो काम करते करते ही उन्होंने 1925 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की। संघ की स्थापना की और स्थापना करने के कुछ सालों बाद 1937 में पूज्य महात्मा गांधी जी वर्धा आए थे। वर्धा के पास आज बापू कुटी है, वहां सेवाग्राम है। सेवाग्राम में ही एक संघ का शिविर लगा हुआ था, वहां पर वो आए हुए थे और उनको पता चला कि संघ का शिविर है, वो संघ शिविर देखने चले गए। संघ शिविर देखा, मैं उसके विस्तार में नहीं जाऊंगा। और उस समय डॉक्टर हेडगेवार जी नहीं थे, शाम को वो डॉक्टर जी से मिले। डॉक्टर जी उनको खुद मिलने गए, उनके जहां वो ठहरे थे, और उन दोनों की चर्चा हुई। चर्चा हुई तो उन्होंने कई सारे विषयों को उन्होंने पूछा और उस पूछने में उन्होंने एक बात उनसे पूछी कि आपका काम तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये काम आप कांग्रेस के कार्यकर्ता है तो ये काम आप कांग्रेस में रहकर क्यों नहीं करते? ये प्रश्न उन्होंने पूछा। डॉक्टर जी ने उनको जवाब दिया कि जो राजनीति का जो स्वरूप है उसमें आप लोग सारी बातों के आगे पीछे राजनीति करते हैं। राजनीति देश की स्वतंत्रता के लिए आवश्यक भी है और उसके लिए हम आपके साथ हैं, परंतु देश को, देश आगे अगर सक्षम बनना है तो वो किसी एक संगठन, किसी एक नेता पर निर्भर रह के आगे नहीं जा सकता।
और इसीलिए बड़े-बड़े काम करने के लिए, असामान्य काम करने के लिए केवल बड़े-बड़े लोगों की जरूरत नहीं है। तो देश का सामान्य व्यक्ति जब किसी पर निर्भर न रहते हुए 24/7 365 डेज देश के बारे में सोचेगा, देश के, देश के लिए अनुकूल जैसा है समाज के लिए वैसा रहेगा, वैसा जिएगा और रोज देश के लिए कुछ करेगा, ऐसे सामान्य लोगों की देश को जरूरत है। इसी से देश लंबे समय तक आगे चलता रहेगा। और इसलिए उन्होंने एक वाक्य कहा कि बड़े-बड़े असामान्य काम करने के लिए असामान्य बड़े-बड़े लोगों पर निर्भर रहने की जरूरत नहीं, तो सामान्य लोग भी संगठित होकर असामान्य काम कर सकते हैं। सामान्य लोग भी संगठित होकर असामान्य काम कर सकते हैं, बहुत अनप्रेसिडेंटेड काम कर सकते हैं। और इसके लिए ऐसे लोग जिनके मन में ये शुद्ध भाव हो, उनको एक साथ होकर अपने अपने तरीके से काम को आगे बढ़ाते रहना पड़ेगा। मुझे लगता है कि ये जो विचार संघ के संस्थापक डॉक्टर जी ने अपने, अपनी बात को स्पष्ट करते हुए कहा, वो बिल्कुल लागू होता है। हमारे भारत के सामान्य लोगों की शक्ति बड़ी असामान्य है और इसीलिए यही कारण है कि हजारों वर्ष, हजार वर्ष, लगभग 800 वर्ष हमारे देश पर इतने आक्रमण हुए, जहां दुनिया के कई देश मिट गए, उनकी संस्कृतियां मिट गई, परंतु भारत में भी राजा मिट गए, राज्य समाप्त हो गए, परंतु राज्य समाप्त होने से सामान्य लोग हताश निराश नहीं हुए। उनके अंदर अपने संस्कृति की धारा और उसके प्रति जो अविश्वास था वो इतना अटूट था, इतना मजबूत था कि वो फिर से खड़े हुए हैं। जहां जो जिसको समझ में आया उस तरीके से सक्रिय हो गए। अभी अभी हम लोगों ने अपने स्वाधीनता का अमृत महोत्सव को मनाया। स्वाधीनता के अमृत महोत्सव के समय उसका जब आने वाला समय था तो मैंने और हमारे कुछ साथियों ने संगठन की योजना से देश भर हम लोग गए, हर प्रांत में गए। इसलिए गए क्योंकि एक देश को जो स्वाधीनता मिली वो किसी एक व्यक्ति से, किसी एक कुछ समूहों से नहीं मिली, तो समाज के हर तरह के लोगों ने इसमें भाग लिया। जिसको जो समझ में आया, जिसकी जो क्षमता थी, उसके कई गुना बढ़ चढ़कर उन्होंने अपना योगदान दे, देने के बाद ही ये, और कई रास्तों से जब ये काम हुआ तब देश को स्वाधीनता मिली है। और इसलिए जब हम देश भर में गए और एक एक प्रांत में पूछते थे कि यहाँ कौन लोग थे जिन्होंने भाग लिया, कौन लोग थे, कहाँ से थे। तो ध्यान में आया कि देश का कोई कोना ऐसा नहीं है, कोई समुदाय ऐसा नहीं है, कोई भाषा के लोग ऐसे नहीं है, कोई जिला ऐसा नहीं है कि जहां से लोगों ने देश की स्वाधीनता के लिए सब कुछ निछावर करते हुए अपना स्वाधीनता के लिए में योगदान नहीं दिया हो, समर्पण न किया हो। यानी हम तमिलनाडु के जिलों जिलों में देखा तो आज़ादी के आज़ाद हिंद फौज में तमिलनाडु के हर जिला से लोग शामिल हुए। आज भी वहां जाएंगे आप तमिलनाडु के तो हर जगह आपको सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति, उनका नाम, और अपने घर में भी किसी ना किसी का नाम हर शहर जिले में आपको सुभाष नाम दिखेगा। अब कहाँ के सुभाष चंद्र बाबू थे, कहाँ तमिलनाडु था, आजकल कुछ लोग निकल के आए हैं वहाँ पर तमिलनाडु में जो अलग अलग की बात करते हैं, उनको देश के इस इतिहास को उठा के देखना चाहिए कि हमारा देश क्या है और हमारा आपस में जुड़ाव क्या है। लोग सोचते थे कि शायद नॉर्थ ईस्ट का इसमें कुछ संबंध था कि नहीं था, मुझे भी पता नहीं था। हम लोग गए नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट में देखा तो राजा कुलचंद, जिनका नाम भी हमने सुना नहीं था, उनको उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष किया था, उनका बेटे ने भी संघर्ष किया था, वो मारे गए और इनको अंग्रेज पकड़कर अंडमान लेके गए, अंडमान में उनको रखा। उन्होंने भारत की स्वाधीनता के लिए, अपने धर्म की रक्षा के लिए संघर्ष किया था। ऐसी बहुत सारी कहानियां वो झारखंड के जंगलों से भगवान बिरसा मुंडा से लेकर बहुत सारे, एक मणिकर्णिका, एक झांसी रानी, तो कहा रानी अब्बक्का, रानी दुर्गावती, मतलब रानी चेन्नम्मा, कितने सारे। मतलब मैं कभी कभी सोच रहा था जब आपकी फिल्म आई मणिकर्णिका, तब मैं सोच रहा था कि जब मणिकर्णिका अपना ये काम कर रही थी तब दुनिया के ऐसे कौन से देश थे जो आजकल बड़े बड़े बोलते हैं हमें फेमिनिज्म सिखाना चाहते हैं और बहुत सारी बातें सिखाते हैं। तो मैंने एक कंपैरेटिव चार्ट देखा कि भाई उस समय, उनके समय में दुनिया में ऐसी कौन सी फौजें थी या ऐसे कौन से लोग थे कि जहां महिलाएं इतना बढ़ चढ़कर इतना वीर और शौर्यता दिखा रही थी। मुझे कोई उदाहरण नहीं मिला, मुझे कोई उदाहरण नहीं मिला। और इसीलिए ये बातें जो है, ये बातें आज समाज जानना चाहता है। बहुत सारी बातें हैं जो हमसे छिपाई गई। दुर्भाग्य था कि विदेशी आक्रामक थे, उन्होंने छुपाई, दबाई। एक आक्रामक थे जिनको लगा कि शायद वो हमारे भगवान श्री राम मंदिर तोड़कर शायद राम जी को यहां से बाहर ले जाएंगे, हमारे दिलों से ले जाएंगे। लेकिन शायद उनको पता नहीं था 500 वर्ष लग जाए, 600 वर्ष लग जाए, यहाँ का हर एक व्यक्ति के मन में राम है, वो संघर्ष करने ही वाला था।
और इसीलिए कितना संघर्ष हुआ, कितने बलिदान हुए, हर प्रकार के लोग लड़ते रहे। केवल अयोध्या अयोध्या के लोग तो लड़े ही, परंतु देश के हर कोने से लोगों ने आकर संघर्ष किया। आज हम सब के लिए बहुत ही गर्व का, हर्ष का विषय है कि उसी भगवान श्री राम के जन्मभूमि पर भगवान श्री राम का भव्य मंदिर जनवरी माह में 22 जनवरी को प्रतिष्ठापित हो रहा है, उसकी प्रतिष्ठापना हो रही है। और इसीलिए हम लोगों के जो संघर्ष है वो व्यर्थ नहीं जाते। हमारे संघर्ष प्रारंभ में छोटे-छोटे लगते हैं, हम जो बातें उठाते वो छोटी-छोटी लगती है। शायद आप एक पोस्ट social media पर डालते वो शायद 10 लाइक आते होंगे, 50 लाइक आते होंगे, व्यर्थ नहीं जाते। You have created a digital footprint, वो व्यर्थ नहीं जाता है, वो कहीं ना कहीं रोटेट होता रहता है और वो परिणाम करता है। मुझे याद है आज से 30 साल पहले जब भगवान श्री राम जन्मभूमि के बारे में विषय उठाया गया, हमारे देश में लोग थे, कोई बोल रहे थे कि वहां भगवान राम जी हुए कि नहीं हुए, तो कब हुए, फिर उनकी जन्म तारीख है आपके पास है क्या, फिर वही स्थान है क्या, फिर किसी ने कहा कि यहाँ वो बिल्डिंग बना दो, मैं तो नाम भी नहीं लेना चाहता कि ये बना दो वो बना दो। लेकिन इस देश का आम व्यक्ति था, भले ही बुद्धिजीवियों की बुद्धि में कुछ भ्रम आ गए थे, तथाकथित बुद्धिजीवियों के, परंतु आम लोगों को ये बात समझ में आ रही थी। और इसीलिए मैं ये मानता हूं कि ये राम जन्मभूमि का जो आंदोलन था ये आम लोगों का आंदोलन था, सामान्य जन के दिल की पुकार थी। और इसीलिए 30 साल में ऐसे ऐसे लोगों तक ये विषय चलता गया, लोग खड़े होते गए, खड़े होते गए, लोग समझते चले गए। और आज 30 साल के बाद जब भगवान श्री राम का मंदिर बन रहा है तो मंदिर तो बन ही रहा है, परंतु जो लोग अलग-अलग इधर-उधर भटक रहे थे, आजकल वो भी सारे लोग राम का ही जप कर रहे, कोई राम वन पथ गमन बना रहे, कोई हनुमान जी का नाम ले रहे, मतलब अब सारे लोग इस रास्ते पर आ गए कि फिर से राम जी का ही नाम ले रहे हैं। तो देश में आम लोग जब किसी बात को ठान लेते हैं और अपने-अपने तरीके से अपना योगदान देते हैं तो बातें बदलती है। कल ही सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय आया कि जम्मू कश्मीर में जो धारा 370, अनुच्छेद 370 लागू था, उसे सरकार ने तो निरस्त कर दिया था, अब उसको सर्वोच्च न्यायालय ने भी वैधता दे दी है। मतलब कानूनन तौर पर इसको मान लिया गया है कि ये वैध है, लीगल है।
ये मैं मानता हूं कि बहुत बड़ी बात एक हो गई, क्योंकि इस बात के लिए भी हमारे ही ऐसे कुछ तथाकथित बुद्धिजीवी सामान्य समाज में भ्रम फैला रहे थे कि ये कहीं शायद हमने ही, मतलब वो पाकिस्तान की भाषा बोलते थे। कल भी कुछ लोग रोए हैं, रोना आ रहा था उन लोगों को, शायद पता नहीं कहाँ कौन सी स्कूल में पढ़े, देखना पड़ेगा, क्योंकि हमारी किसी स्कूल में तो ऐसा नहीं पढ़ाया गया, देखना पड़ेगा कौन सी स्कूल में पढ़े। मतलब स्कूल तो बहुत होती है ना, अपने घर में भी जो पढ़ाते वो भी स्कूल है, जो हम क्लास में पढ़ने जाते वो भी स्कूल है, फिर विचार की भी स्कूल होती है ना, स्कूल ऑफ थॉट भी होता है, आप किस संगठन में गए उसका भी स्कूल होता है। तो पता नहीं उनकी कौन सी स्कूल में वायरस आ गया है, और इसीलिए कुछ लोग रो रहे थे। लेकिन देश में ये एक बात है कि जो बात अगर हम दमदारी से किसी सच को बोलते हैं और उस सच को बार बार बोलते हैं, मतलब झूठ का ही नैरेटिव नहीं बना सकते, कुछ समय के लिए आप नैरेटिव बना सकते हैं, बहुत सारे ऐसे नैरेटिव हमारे देश में बनाए गए, परंतु अब social media हमारे पास एक ऐसा हथियार है जिसका कुछ लोग दुरुपयोग कर रहे हैं, लेकिन यही एक हथियार है जिसका हम सदुपयोग कर सकते हैं और जिससे सारी सच्चाइयों को हम सामने ला सकते हैं लोगों के, और उसका सही तरीके से उपयोग करना आवश्यक है, क्योंकि हमें पता होना चाहिए, हमारे देशवासियों को सही बात पता लगनी चाहिए और सच की आवाज़ दूर तक जानी चाहिए। आज पूरी दुनिया को ये मालूम हो गया कि कानूनन तौर पर 370 टेम्पररी था, कश्मीर, जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है और आने वाले समय में भारत के जो हिस्सों पर हमारे कुछ पड़ोसियों ने जो कब्जा किया है उससे भी वो भारत का हिस्सा मुक्त जल्द ही होगा। ये विश्वास जनमानस ने, मुझे लगता है, इस 370 को हटने के निर्णय ने जगा दिया है। और अगर हम लोग इस बात को लगातार उठाते रहेंगे तो आने वाली सरकारें और आने वाले समाज इस पर भी कार्रवाई करेंगे, अवश्य करेंगे। लगातार मूल बात है कि बाकी सारे बहुत सारे भ्रम क्यों होते हैं? भ्रम इसलिए होते हैं क्योंकि भारत के बारे में एक स्पष्टता होना जरूरी है कि हमारा भारत क्या है। अभी आने वाले समय में हमारे संविधान के भी 75 वर्ष होंगे और भारत के बारे में कई लोगों ने ये कहा कि भारत तो बन रहा है। कुछ लोगों को लगता है कि भारत ब्रिटिशों के आने के बाद इकट्ठा हुआ, कुछ लोगों को लगता है कि मुगलों ने इकट्ठा किया, लेकिन मुझे तो उनके ज्ञान पर ही थोड़ी दया आती है। भाई ये भारत हजारों वर्षों का है, एक दिन में किसी ने बनाया नहीं, इसके कोई उस तरह के पिता नहीं है। ये हजारों लाखों लोगों की कई पीढ़ियों की साधना से ये राष्ट्र बना है।
और ये राष्ट्र बनते समय यही बात सबके मन में थी कि मेरा, मैं दूसरों को भी अपने आत्मीयता से देखता हूं, उनको भी अपना मानता हूं, मेरे साथ उनका भी भला होना चाहिए और ऐसा सबका भला हो ऐसा जो सोचते हैं उनको एक साथ होना चाहिए। और ऐसे करते करते मिलते मिलते कई पीढ़ियां बीतती चली गई और हमारा ये राष्ट्र के रूप में हम उभर के आए हैं। इसलिए एक दिन का सपना नहीं है भारत, किसी के मन में आया, किसी ने लिख दिया, सुबह उठ के और भारत बन गया, नहीं। ये भारत एक कठोर परिश्रम से हजारों पीढ़ियां, कई वर्ष और बहुत सारे अनुभव के आधार पर यह बना है। अब क्या होता है कि मैंने अनुभव ले लिया, सारा समझ लिया और मैंने बता दिया कि भाई अब ऐसे चलो। अब भारत ने तो सारे अनुभव हजारों वर्ष में ले लिया, उसके बाद कुछ ज्ञान निकला। अब कुछ लोग देश है जो 200 वर्ष हो गए, 300 वर्ष हो गए, 500 वर्ष हो गए, लेकिन उन्हें लगता है कि हमें नया ज्ञान प्राप्त हो गया। अब वो लोग कहते कि भाई चलो इसी रास्ते से करो। अब हम बता रहे हैं उनको कि इस रास्ते से नहीं भाई, ऐसा चलो। अब किसी ने तय कर लिया कि हमें फिर से वो सारे अनुभव लेना है तो ले लीजिए, कौन मना कर रहा है। लेकिन हम हम फिर उस रास्ते से हम क्यों जाए? हम तो उस रास्ते से चलकर बहुत सालों पहले आ चुके हैं। और इसीलिए हम सबके प्रति सहानुभूति रखें, लेकिन हम अपने रास्ते को पहचानना बहुत जरूरी है। हमारे भारत के बारे में ये दृष्टि रखना बहुत जरूरी है। और इसीलिए भारत से जो बातें जन्मी वो मानवता के हित में जन्मी। इसलिए हजारों वर्ष पूर्व का जो योग है वो आज भी दुनिया के लिए मॉडर्न ज़माने में भी बहुत उपयोगी है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि जब आप एक आत्मीयता के प्रति ध्यान में रखकर जब बातों का निर्माण करते हैं तो वो बातें ऐसी ही शुद्ध भाव से जो बातें आती है वो शुद्धता ही लाती है। और इसीलिए आज एक आत्मविश्वास के साथ, आत्मविश्वास के साथ ये बातें लोगों के सामने ले जाने की जरूरत है। आज समाज में एक जागृति का समय है, संकल्प का समय है, क्योंकि आज भारत के हर व्यक्ति के मन में यह आ गया है कि हम आगे बढ़ सकते और हम इसमें योगदान करना चाहते हैं। अब भारत के सामान्य लोग दर्शक मुद्रा में नहीं है, बस हम देखेंगे कैसा देश आगे जाता है। अब सामान्य लोगों का मन यह है कि हम इसमें सहभागी कैसे हो सकते हैं, और इसलिए आप सब लोगों के माध्यम से ये सहभाग होने की बात लोगों तक जाना जरूरी है। और इसलिए आप ऐसे कई विषयों को, मैं देख रहा था कि कोई प्रवीण थे, कोई मोहित थे, कोई थे, वीडियो जब दिखा रहे थे, बहुत अच्छे काम आप लोग कर रहे हैं। मतलब आपको जितना मैं साधुवाद दूं उतना ही कम होगा। आपने अपने अपने तरीके से बहुत अच्छा काम किया है। मैं आपको बहुत बहुत आभार और शुभकामना देता हूं।
आने वाले समय में भी बहुत सारे ऐसे विषय हैं। आजकल पर्यावरण की बात हो रही है, अब पर्यावरण के बारे में भी बहुत सारे दुनिया के ऐसे देश हैं जिन्होंने पर्यावरण का सबसे नाश अगर किसी ने किया होगा तो उन्होंने ही किया, परंतु आजकल उनके द्वारा ही हमें बहुत सारा ज्ञान प्रदान किया जा रहा है। वास्तव में पर्यावरण ये अपनी रीति नीति है, अपना व्यवहार है, अपनी जीवन शैली है, और इसलिए उसके बारे में सुनना, समझना, अपने जीवन में लाना, ये सब लोगों के सामने विषय ले जाना चाहिए। आप अपने माध्यमों से ये विषय जरूर समाज के सामने ले जाइए। दूसरा, हमारे समाज के सामने महत्व का विषय है हमारे रिश्तों के बारे में, कि हमारे जो आपस के रिश्ते हैं, हमारे परिवार के रिश्ते, हमारे समाज के रिश्ते, हमारे अलग-अलग प्रांतों के रिश्ते, ये रिश्ते बहुत महत्वपूर्ण है, इनको मजबूत करना है। आज हमारे पारिवारिक रिश्तों पर, हमारे सांस्कृतिक जो संबंध है उन पर प्रश्न उठाए जा रहे हैं। कोई नए रिश्तों को भी गढ़ने के प्रयास कर रहे हैं, विवाह को भी नए-नए मतलब वितर्क के द्वारा बहुत ही विचित्र से रिश्तों को भी स्थापित करने के बारे में बातें चल रही है। ऐसे समय में हमारे समाज के लिए और दुनिया के लिए बहुत आवश्यक है कि हमारे परिवार किस तरीके से अगर एक ऐसे रिश्तों के आधार पर जो आत्मीयता के हैं, प्रेम के हैं, शुद्धता के हैं, संस्कृति से जुड़े हैं, तो उससे हम एक बहुत आनंद के साथ जी सकते हैं। ये बात जाना आवश्यक है, लोगों तक पहुंचना आवश्यक है। आज एक महत्व का प्रश्न समाज के सामने चल रहा है। अभी हम लोग टेक्नोलॉजी के ज़माने में चल रहे हैं और टेक्नोलॉजी तो पिछले 200-300 साल में जैसे आती गई वैसे दुनिया में भी ली गई, हम भी लेते चले गए। और कई सारी बातें अपने जीवन शैली की हमने उपलब्ध टेक्नोलॉजी के आधार पर तय कर ली कि टेक्नोलॉजी कौन सी आ गई, वैसे हमारी जीवन शैली हो गई, वैसे हमारी कल्चर संस्कृति पर भी उसका प्रभाव आ गया है। लेकिन अब 200-300 वर्ष के अनुभव के बाद जो प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रहे हैं, परिवारों में आ रहे हैं, हमारी इकोनॉमी में आ रहे हैं, हमारे परिवारों में आ रहे हैं, रिश्तों में आ रहे हैं, ये सारे जो समस्याएं हैं, तो एक बार ये सोचने का समय है और भारत अब उस सोचने के लिए सक्षम बन रहा है कि भाई टेक्नोलॉजी के आधार पर हमारी संस्कृति और हमारी जीवन शैली तय हो गई, या हम कैसा जीना चाहते हैं, हमारे कैसे हम जीना चाहते हैं, उसके आधार पर हम अपने तकनीकी का निर्माण करेंगे। इसलिए चॉइस ऑफ कल्चर पहले होगा या चॉइस ऑफ टेक्नोलॉजी पहले होगा। रोबोट हमारा कल्चर नहीं तय कर सकते, मार्केट के आधार पर होने वाले टेक्नोलॉजी के रिसर्च हमारे जीवन शैली को तय नहीं कर सकते। तो एक मनुष्य को, एक सुसंस्कृत मनुष्य को अपने तरीके से हमारे जीने के तरीके को हमें चॉइस ऑफ कल्चर करना पड़ेगा। आज की नई पीढ़ी के सामने ये महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हम जीना कैसे चाहते हैं, और फिर उसके आधार पर हमारी इतनी क्षमता है कि उसके लिए आवश्यक तकनीकी जो होगी उसका हम उपयोग करेंगे, नहीं होगी तो निर्माण करेंगे, सृजन करेंगे उसका। ये बात आज के समय में बहुत महत्वपूर्ण है, जब हम भारत के नाते, एक राष्ट्र के नाते आगे बढ़ रहे, जीवन के हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहे। और इसीलिए ये बड़ा संयोग है कि एक समय, मतलब ये भारत के दो प्रतीक के रूप में हम इसको देख सकते हैं कि एक तरफ हमारे इसरो का, हमारा चंद्रयान में हम चांद पर भी पहुंच रहे अपनी तकनीकी से, और दूसरी तरफ हमारे संस्कृति के भगवान श्री राम का भव्य मंदिर हम अयोध्या में निर्माण भी कर रहे हैं। और दोनों के लिए हमारा ये संघर्ष है, बहुत वर्षों से चल रहा है। और ये भारत का वास्तविक चित्र है जो दोनों मुद्दों पर हमें उतने ही आग्रहपूर्वक आगे चलना है। ये कॉम्बिनेशन जो है हमारा, यही कॉम्बिनेशन भारत को आगे बढ़ाएगा और विश्व में शांति लाएगा। तो ये सारे बहुत सारे ऐसे विषय हैं और इसलिए इन विषयों के बारे में बहुत रोचक तरीके से, मैं तो शायद लंबा बोल रहा हूँ, लेकिन आजकल social media में तो रील चलता है 30 सेकंड, 15 सेकंड, 30 सेकंड। कई लोग कहते हैं कि आजकल बड़ी बड़ी बात नहीं सुनते लोग, छोटी रील का ज़माना आ गया। आप अब सब लोगों का क्या बोलते हैं वो कंसंट्रेशन का टाइम कम हो गया, ऐसा बोलते हैं। मैं उनको प्रश्न पूछता हूँ कि भैया टाइम वगैरह है लोगों के पास बहुत है, क्योंकि जो लोग रील देखते हैं ना, जो युवाओं के बारे में बोलते हैं रील देखते हैं, वही लोग नेटफ्लिक्स के तीन तीन सीजन के आठ आठ एपिसोड के एक एक घंटे के एक एक रात में ही देख लेते हैं। पर इतना समय भी है लोगों के पास लॉन्ग कंटेंट देखने का। बस वो पहले ट्रेलर देखते हैं, अगर ट्रेलर अच्छा लगा, 30 मिनट 30 सेकंड का रील अच्छा लगा तो पूरे 3 सीजन भी देख लेते हैं। तो इसलिए लॉन्ग कंटेंट का भी स्कोप है, बट आपकी प्रस्तुति महत्वपूर्ण है कि आपकी जो 30 सेकंड की प्रस्तुति है, शुरुआत जो आप करते हैं वो कैसी है। जैसे आप तो फिल्म से हैं तो फिल्म 3 घंटे की तब देखते हैं, अगर ट्रेलर अच्छा लगा तो फिल्म देखते हैं लोग। वही बात अब social media में आ गई है। यूट्यूब का लॉन्ग वीडियो भी देखते हैं लोग और social media की रील से उसका जजमेंट करते हैं। इसलिए आप लोगों को इस बात को अगर हम बात बताना चाहते हैं तो वो बात रखना बहुत ज़रूरी है। आप इन सब बातों की दिन में हम लोग अलग-अलग सेशंस में इसकी चर्चा कर लेंगे। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सब लोग बड़े उत्साह से यहाँ पर आए हैं और निश्चित रूप से आप ही इस परिवर्तन के जो अपेक्षित है पूरे देशवासियों को, उसका आप लोग महत्वपूर्ण योगदान आप लोग देंगे। इस कार्य में आप आगे बढ़े, यही आपको शुभकामना। भारत माता की जय।